चलिए दोस्तों, हम लोगों ने essential elements of a valid contract पढ़ लिए थे। आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं types of contracts. Types of contracts. हम ये जो टाइप्स ऑफ contract पढ़ेंगे, हम तीन बेसिस पर बात करेंगे। एक तो वैलिडिटी पर, दूसरा फॉर्मेशन को लेकर और तीसरा परफॉर्मेंस को लेकर। फिलहाल हम स्टार्ट करने वाले हैं वैलिडिटी वाली बात को। एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं, थोड़ा सा डिस्कशन कर लेंगे, समझ लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो बुक में लिखा उसको रीड तो करना ही है, वो तो कर ही लेंगे। एक बार समझ तो लें पहले। चलिए कोशिश करते हैं समझने की। सबसे पहले भाई contract में मिनिमम दो पार्टीज तो होती होती है, हम मान लेते हैं दो ही पार्टीज है। ये हमारे चुन्नू भैया और ये हमारी चुन्नी। ये चुन्नू भैया, थोड़े से बाल बना देता हूँ चुन्नू भैया के भी अच्छे लगेंगे। हाँ, ये चुन्नी, चुन्नी लिखा ही नहीं, नाराज हो जाएगी चुन्नी फिर। चलिए अब लॉजिकली समझना, मजाक से बाहर आकर लॉजिक पे फोकस करना एकदम ध्यान से। इन दोनों के बीच में कोई contract हुआ, हम शादी की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ कोई भी contract हुआ, ब्रॉडली समझिएगा, कंसेप्चुअली समझिएगा। कभी कभी हम एग्जाम्पल मजाक में लेते हैं, पर हम सिर्फ मजाक तक ही अपने आप को सीमित रख दें वो गलत है। हमको, हमको बात बेसिकली लॉजिक पर जाकर करनी है। तो चुन्नू और चुन्नी जो हैं उनके बीच में कोई contract हुआ, सेल, प्रॉपर्टी सेल को लेकर, किसी भी चीज़ को लेकर कोई contract हुआ, और चुन्नू भैया मेजर हैं, शादी का भी हो सकता, मना नहीं कर रहा हूँ, शादी का भी contract तो contract ही होता है ना, शादी का भी हो सकता है। चुन्नी दीदी भी हमारी मेजर है, दोनों ही बालिग है, दोनों की शादी की एज है, जो भी गवर्नमेंट की प्रोस्क्राइब्ड एज है वो एज को ये फुलफिल करते हैं। दोनों ने बिल्कुल सोच समझ के अपनी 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 बत्ती में जो भी मतलब पूरा सोच समझ के कि हाँ भैया लड़की पसंद है, लड़का पसंद है, हाँ सब चीज़ें ठीक है, सोच समझ के इन्होंने contract किया। यानी इस contract में कोई कमी नहीं है। सर पे बंदूक रख के जबरदस्ती हाँ ली, नहीं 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 नहीं, डरा धमका के हाँ ली थी, नहीं यार, झूठ बोल के फ्रॉड करके हाँ ली थी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बच्चे माइनर है, नहीं, अनसाउंड माइंड है, नहीं, साउंड माइंड है, हाँ साहब, फ्री कॉन्सेंट है, हाँ साहब। यानी ये एक परफेक्ट एग्रीमेंट है जिसमें एनफोर्सिबिलिटी की, एनफोर्सिबिलिटी की सारी कंडीशंस फुलफिल हो रही है। That means it is a perfect contract, it is a perfect contract. इसे अपन कहते हैं valid contract, सर्वगुण संपन्न, सर्वगुण संपन्न, सब चीजें सही है। law ने इसको वॉइड डिक्लेयर कर रखा है, नहीं साहब नहीं कर रखा। लीगल फॉर्मेलिटीज पूरी की, रिटर्न की जरूरत थी तो किया रिटर्न, हाँ अगर जरूरत थी तो किया, जहां जरूरत थी तो किया, जरूरी नहीं कि हमेशा रिटर्न की आवश्यकता हो।
कुछ कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स हमने देखा था इंश्योरेंस गवर्नमेंट के साथ करते तो वहाँ रिटर्न जरूरी है तो रिटर्न किया। जो भी आवश्यकताएं थी वो सारी पूरी कर दी। नाउ दिस contract is सर्वगुण संपन्न, that is known as valid contract. In a valid contract both parties have option to sue other party if other party is doing anything wrong. यानी, अ, कुछ प्रॉपर्टी सेल एग्रीमेंट का बात हुआ था, अ, सब चीजें सब सही थी, ड्यू डेट पर चुन्नी ने प्रॉपर्टी देने से मना कर दिया या चुन्नू ने पैसे देने से मना कर दिया, चुन्नू ने खरीदने से मना कर दिया, इसने बोल दिया ड्यू डेट पे, बोले नहीं नहीं प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, मेरे पास इतने पैसे अरेंज नहीं हो रहे। अभी तो प्रॉपर्टी तैयार करके बैठा था, कोई और सेलर भी था उसको भी नहीं दिया, कोई और बायर भी था उसको भी नहीं दिया। चुन्नी दीदी के पास कोई और दूसरा बायर भी आया था, इस मैम ये प्रॉपर्टी आपकी अच्छी लग रही है, ये वाला प्लॉट आप क्या रेट में सेल करेंगे? शी डिनाइड, बोले नहीं नहीं हमारा पहले ही बात हो गया साहब चुन्नू भैया से, उनको हमें सेल करना है, रेट वगैरह सब डिसाइड हो गई, बात हो गई, हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। अब चुन्नू खरीदने से मना कर दे, चुन्नी बेचने से मना कर दे, ये ले ले प्रॉपर्टी फिर पैसे देने से मना कर दे। In all these cases both the parties have the power to sue each other. दोनों पार्टी के पास पावर एक दूसरे को शू करने का, कब? जब दोनों में से कोई गलती करे तब। भाई इसने प्रॉपर्टी दे दी, उसने पैसा दे दिया, बात खत्म ना, सर्वगुण संपन्न है, वैलिड है, हाँ वैलिड है। सर केस तो नहीं किया वैलिड में केस, अरे तो भाई केस कब करेगा? एनफोर्सिबिलिटी की जरूरत कब पड़ती है? जब सामने वाला तमीज से नहीं मानता है। जब तमीज से नहीं मानता तो डंडा ऐसे ऊपर करके ऐसे देना पड़ता है एक डंडे का, हाँ या ना? कोर्ट में जाके एनफोर्स कराने की आवश्यकता कब पड़ेगी? जब कोई पार्टी बैक स्टेप लेगा। मान लो शादी का कॉन्ट्रैक्ट था, शादी से दो दिन पहले चुन्नी ने मना कर दिया कि मैं शादी नहीं कर रही, तो Chunnu have a power to enforce. Court में केस करने का पावर चुन्नू के पास है, और चुन्नू अगर मना कर दे तो चुन्नी के पास है। अगर दोनों के पास ये पावर है कि एक दूसरे की गलती पर कोर्ट में जा सके, इसका मतलब ये निकलता है, इसका मतलब ये निकलता है कि इन दोनों के बीच का जो कॉन्ट्रैक्ट पहले बना था दैट वाज सर्वगुण संपन्न कॉन्ट्रैक्ट, valid contract. वो क्या था? एक valid contract था। Sorry sorry yes, that was a valid contract, सर्वगुण संपन्न कॉन्ट्रैक्ट। चलिए अब समझिए, चलो नीचे अलग ही बना लेते हैं वापस। वापस ये दो पार्टी है ए और बी। अब इस बार इतना ड्राइंग नहीं बनाएंगे, चुन्नू चुन्नी इतना टाइम क्यों वेस्ट करें। इन दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो ए ने बी को डराया, कॉर्जन, धमकाया या फिर इमोशनल प्रेशर डाला, अनड्यू इन्फ्लुएंस, या फिर कुछ धोखा किया, या फिर वहाँ मिसरिप्रेजेंटेशन था। मिस्टेक की बात नहीं कर रहा हूँ। यानी कुल मिला के बी की कॉन्सेंट फ्री नहीं थी, बी की कॉन्सेंट फ्री नहीं थी। फ्री कॉन्सेंट नहीं होने के लिए पाँच बातें थी, आपको याद होगा, जहाँ कॉन्सेंट फ्री नहीं होती है। फ्री कॉन्सेंट का मर्डर करने वाली पाँच सिचुएशन, फ्री कॉन्सेंट का मर्डर करने वाली पाँच सिचुएशन, पाँच ऐसी सिचुएशंस जहाँ फ्री कॉन्सेंट खत्म हो जाता है। Coercion, undue influence, fraud, misrepresentation and mistake. इन पाँच में से चार केस में contract वॉइडेबल होता है, जिसकी हम ऊपर बात कर रहे हैं। ये वॉइड होता है, ये अलग चीज़ है, इसको अपन बाद में और डिस्कस कर लेंगे, छोड़ दो। वॉइडेबल का मतलब क्या है? वॉइडेबल का मतलब कि contract बन गया, सब चीजें तैयार हो गई, अब मान लो एक पार्टी काम को कर रही है और दूसरी उस काम को करने में आनाकानी कर रही है, जो भी contract हुआ, जो भी बात हुई, one party is doing it properly and the second one is not willing to do, दूसरा वाला करना नहीं चाह रहा है, वो, वो थोड़ा नाटंकी कर रहा है, वो, वो बदमाशी कर रहा है। तो वॉइडेबल contract में क्या होगा? सपोज ए और बी का contract वॉइडेबल है, ए ने बी के सर पे बंदूक करके contract किया, ए ने बी को डरा धमका के contract किया, ए ने बी को झूठ बोलकर, फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन दोनों में झूठ बोला जाता है। हाँ, दोनों का झूठ थोड़ा अलग-अलग तरीके का होता है, कितना अलग होता है that we will discuss later on, पर दोनों का झूठ थोड़ा क्या होता है, अलग-अलग होता है। तो अब ए ने बी को झूठ बोलकर उसकी सहमति ले ली, उसका हाँ ले लिया। इन सारे केसेस में ए के साथ गलत हुआ, भाई ए को डरा के हाँ ले ली, धमका के हाँ ले ली, मूर्ख बनाकर, इमोशनल ब्लैकमेल करके, झूठ बोलकर अगर हाँ ले ली, तो कुल मिला के बी के साथ गलत हुआ। मान लो contract कोई प्रॉपर्टी सेल का था, कुछ भी था, अब बी बाद में बोलते चलो मैं, मैं, मैं तो, मैं तो अब प्रॉपर्टी नहीं दे रहा, तूने मुझे उस समय डराया था, तूने उस समय मुझे मूर्ख बनाया था, तूने झूठ बोला था, झूठा है तू झूठा। बी ए को बोलता है तू झूठा है, तूने झूठ बोल के मेरे से, अ, अ, contract किया था, मैं, मैं तो नहीं मानता, मैं तो नहीं करूँगा इस contract को आगे। बी ऐसा कर सकता है, यानी बी इस contract को आगे फुलफिल करने से मना कर सकता है and A can't enforce the contract against B. A court में जाके एनफोर्स नहीं कर सकता क्योंकि उसने गलती की थी। सर इसको प्रूफ वापस मैं पहले समझा चुका हूँ, प्रूफ वाली कोई बात आनी ही नहीं चाहिए माइंड में, प्रूफ को लेकर कोई, कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। यानी if A is willing to enforce it against B, अगर बी बैक स्टेप करता है and A want to enforce it, A can't do it, नहीं कर सकता। जैसे कोर्ट में जाएगा, बी कहेगा जज साहब इसने झूठ बोला था मेरे को, ये देखो ये झूठ बोला था। प्रूफ करना ठीक है, बी को प्रूफ करना उस समय वो कैसे करेगा प्रूफ वो बी जाने, पर बी ने प्रूफ कर दिया देखो जज साहब इसने झूठ बोला था, ये झूठा है साला। जज साहब ए को कहेंगे तू निकल यहाँ से बाहर, झूठ ले बाहर निकल, पर, पर यानी A can't enforce it against B but B can enforce it against A.
मान लो डरा धमका के ही contract हुआ, मैंने आपके सर पे बंदूक रखा कि आपके नाम पे ये प्लॉट है, मान लो दस लाख का प्लॉट है, मैंने सर पे बंदूक रख के बोला कि ये प्लॉट आप पाँच लाख में मेरे नाम पे करो। प्लॉट दस लाख का है, मैंने क्या बोला कितने में करो, पाँच लाख में। सर पे बंदूक रखी, आपसे हाँ करवा लिया, साइन करवा लिया, contract हो गया, ठीक है साहब। अब पंद्रह दिन बाद मुझे आपको पैसे देने थे और प्लॉट मेरे नाम पे होना था, मतलब contract हो गया कि आप प्लॉट मुझे बेच रहे हो, पर फिफ्टीन डेज के बाद उसका एग्जीक्यूशन होना, एग्जीक्यूट पंद्रह दिन बाद होगा, मैं पैसे दूंगा और फिर प्लॉट एक्चुअली मेरा हो जाएगा, ठीक है साहब। ये contract हो चुका था। उस पंद्रह दिन के दौरान ऐसा कुछ हुआ कि उस प्लॉट की वैल्यू दस लाख से सीधा दो लाख हो गया। मान लो जस्ट पास में किसी ने दारू का भट्टा लगा दिया, रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी थी, रहने की प्रॉपर्टी, दारू का भट्टा पास में लग गया, अब कौन वहां घर बनाएगा। सपोज ऐसा कोई भी इवेंट हुआ, ऐसा कोई भी इंसिडेंट हुआ, प्रॉपर्टी की वैल्यू दो लाख हो गई। मैंने सर पे बंदूक रखा था आपके, याद रखना, मैंने आपके सर पे बंदूक रखा था, यानी गलती किसने की थी, मैंने। मैं कोर्ट में जाके आपके खिलाफ एनफोर्स नहीं करवा सकता लीगली। मैं अगर मान लो दस लाख की दस लाख की वैल्यू होती है और पंद्रहवें दिन आप मना कर देते कि मैं नहीं दे रहा, मैं कोर्ट में जाके आपके खिलाफ एनफोर्स नहीं करा सकता था। हाँ, बंदूक के जोर पे एनफोर्स करना अलग चीज है, हम उस लीगल एस्पेक्ट की बात नहीं कर रहे, लेकिन कोर्ट में जाके वो बोलता है जज साहब ये पंद्रह दिन पहले देखो इसने एग्रीमेंट किया और आज, आज, आज ये प्लॉट नहीं दे रहा है, तो जज साहब कहेंगे अगर ये प्रूव हो जाता कि बंदूक रखा गया है, अगर प्रूव हो जाता तो, तो जज साहब कहेंगे बेटा ऐसा है कि प्लॉट तो तेरे को मिलेगा ही नहीं, जेल में और डालेंगे, बंदूक रख के तू प्लॉट अपने नाम पे करवाता है, यानी I can't enforce it against you, but अब प्लॉट की वैल्यू दो लाख हो गई और मैंने बोला कि मैं प्लॉट नहीं खरीदूंगा, मैं मना कर रहा हूं। आप कोर्ट में जाके बोलते हो जज साहब देखो इसने पांच लाख में प्लॉट खरीदने का मेरे से एग्रीमेंट किया था, पांच लाख में प्लॉट खरीदने का मेरे से एग्रीमेंट किया था, अब ये मेरा प्लॉट लेने से मना कर रहा है। मैं कहूंगा जज साहब, जज साहब वो तो मैंने सर पे बंदूक रख के डरा धमका के किया था। जज साहब कहेंगे तूने डराया था ना, सामने वाले ने तो नहीं डराया था, भाई मैंने आपको डराया, आपने तो मेरे को नहीं डराया, आप मेरे खिलाफ एनफोर्स करना चाहते हो। जज साहब कहेंगे बिल्कुल कर सकता है ये enforce, and you have to buy that plot for rupees five lakh. यानी अगर मैं बैक स्टेप करूं तो आप मेरे खिलाफ एनफोर्स कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। आप मेरे से पांच लाख रुपए लोगे, बदले वो प्लॉट मेरे को दोगे। हाँ, अगर वो बंदूक वाली बात मैं बोल देता हूं जज साहब में के सामने, तो मुझे जो बंदूक दिखाने के लिए दो चार छह महीने की जो जेल होनी चाहिए वो भी हो जाएगी, वो अलग चीज़ है, वो contract act में नहीं आता, वो इंडियन पीनल कोड में आता है, आईपीसी बोलते हैं उसको, इंडियन पीनल कोड, भारतीय दंड विधान। पीनल मतलब पेनल्टी लगाना नहीं, दंड देना किसी को, तो इंडियन पीनल कोड दंड विधान आपने सुना होगा ना, सेक्शन थ्री जीरो टू सजाए मौत फिल्मों में बताते हैं ना, तीन सौ दो में सजा होती है, तीन सौ सात में उम्र कैद होती है, तीन सौ सत्तर में किसी में, अलग अलग चीज़ों के अलग अलग प्रोविजन है, ठीक है ना, इंडियन पीनल कोड के हैं वो सारे। आ, चलिए हाँ जी, तो वापस समझ लीजिए इस सिचुएशन में हो क्या रहा है। जो गलत है वो एनफोर्स नहीं कर सकता, लेकिन जो सही है वो एनफोर्स कर सकता है। यानी एक पार्टी तो एनफोर्स कर सकती है, एक पार्टी एनफोर्स नहीं कर सकती, इसे अपन बोलते हैं वॉइडेबल। वॉइड का मतलब क्या होता है आप समझो, यहां ध्यान से समझना। What is void? Zero legal value. What is void? Zero legal value, जिसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है, लीगली जिसका कोई वैल्यू नहीं है, उसे अपन क्या बोलते हैं? वॉइड। लीगल वैल्यू जीरो है, दैट इज वॉइड। अब यहां आप समझना इस बात को आराम से, प्रेम से, धैर्य के साथ। अगर बी चाहे तो मना कर सकता है कि मैं इसको फुलफिल नहीं करूंगा, यानी अगर बी डिनाई कर देता है टू प्रोसीड, तो उसका मतलब ये जो contract ए और बी के बीच में था ये वॉइड हो जाएगा, इसकी लीगल वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि ए तो एनफोर्स कर ही नहीं सकता बी के अगेंस्ट में। अगर बी ने मना कर दिया तो ए कांट एनफोर्स इट, तो इसकी लीगल वैल्यू जीरो हो जाएगी। वॉइड एबल, वॉइड प्लस एबल, यानी जिसको वॉइड किया जा सकता है, जिसकी लीगल वैल्यू को जीरो किया जा सकता है। और कौन कर सकता है? जिसके साथ गलत हुआ है, जिसके साथ गलत हुआ है, जिसको हम एग्रीव्ड पार्टी कहते हैं। एग्रीव्ड पार्टी मतलब पीड़ित पक्ष, जो पीड़ित है, जो दुखी है, जिसको सताया गया, डराया गया, धमकाया गया, मूर्ख बनाया गया, उसे बोलते हैं एग्रीव्ड पार्टी। तो एग्रीव्ड पार्टी के ऑप्शन पर, उसकी मर्जी पर, वो चाहे तो वॉइड कर सकता है और वो चाहे तो एनफोर्स कर सकता है, उसकी मर्जी पर है। यानी अगर वो चाहे तो उसको वॉइड कर सकता है, यानी ये contract वॉइड होने लायक है, वॉइड किया जा सकता है, इसलिए उसको नाम दिया वॉइडेबल। क्या नाम दिया? वॉइडेबल। एक पेज और एक इंसर्ट कर लेते हैं, हमारे कौन से पैसे लग रहे हैं। वॉइडेबल, ठीक है। नेक्स्ट वॉइड, जिसकी लीगल वैल्यू जीरो हो। ए और बी के बीच में कोई contract हुआ, या तो जिस चीज को लेकर contract हुआ वो कोई इम्पॉसिबल टास्क है, चांद पे प्लॉट दे देना, मरे हुए आदमी को जादू से जिंदा कर देना, खजाना लेके आना जादू से, ऐसा कुछ इम्पॉसिबल है। या बंदा माइनर है जो एग्रीमेंट कर रहा है, या बंदा पागल है जो एग्रीमेंट कर रहा है, यानी जो contract कर रहा है वो कॉम्पिटेंट नहीं है या इम्पॉसिबल टास्क है। ऐसी किसी सिचुएशन में उस contract की लीगल वैल्यू क्या होगी? जीरो।
मैं आपको बोलता हूं कि मैं आज से पांच दिन बाद आपको ताजमहल दो करोड़ में बेच दूंगा। आपने कहा हाँ ठीक है साहब, ताजमहल मैं दो करोड़ में खरीद लूंगा। I know it is impossible, even you know it is impossible. यहाँ एक बात पे ध्यान देना, लॉजिकल बात बता रहा हूं, थोड़ा सा समझना। ए और बी दो जने हैं। ए बी को कुछ ऑफर देता है, कुछ प्रॉमिस करता है जो कि इम्पॉसिबल टास्क है। A knows it is impossible, B don't know. Technical impossibility है कोई, कोई जैसे मान लो ये डॉक्टर है तो उसको पता मेडिकल साइंस में चीज इंपॉसिबल है, बी को पता नहीं कि भैया मेडिकल साइंस में पॉसिबल है कि इंपॉसिबल है। यानी जो प्रॉमिस कर रहा है उसको पता है इंपॉसिबल है, लेकिन वो जानबूझ के प्रॉमिस कर रहा है सामने वाले को मूर्ख बनाने के लिए। भाई आप इंपॉसिबल टास्क, आपको पता है ये इंपॉसिबल है, फिर भी आप प्रॉमिस कर रहे हो कि आप पूरा कर दोगे, तो आप सामने वाले को मूर्ख बना रहे हो। हाँ, लेकिन अगर कोई ऐसा इंपॉसिबल है जो दोनों पार्टीज को पता है कि हाँ ये तो इंपॉसिबल है, फिर भी दोनों पार्टीज आपस में एग्रीमेंट करती है, तो कोर्ट कहता है ये वॉइड है, आप एग्रीमेंट नहीं करता, मजाक कर रहे थे। माइनर के साथ एग्रीमेंट कर रहे हो, मजाक। अनसर्टेन है जिसका मतलब ही सर्टेन नहीं है। मेरे पास दो मोबाइल है, मैं बोलूं अपना एक मोबाइल पांच हजार में बेच दूंगा, कौन सा मोबाइल दोनों में से ये बताओ। तो ये क्या हो गया अनसर्टेन। अनसर्टेन का मतलब भी क्या हो गया, लीगल वैल्यू जीरो, यानी ये इसके खिलाफ एनफोर्स करना चाहे नहीं कर सकता, ये इसके खिलाफ एनफोर्स करना चाहे नहीं कर सकता, दोनों पार्टी एक दूसरे के खिलाफ एनफोर्स नहीं कर सकती, यानी, यानी इसकी लीगल वैल्यू कितनी हो गई, जीरो हो गई। तो इसको अपन क्या बोलते हैं, वॉइड। इसको अपन क्या बोलते हैं, वॉइड। जिसकी लीगल वैल्यू बिल्कुल ही क्या हो, जीरो हो, उसे अपन क्या बोलते हैं, वॉइड। यानी हमको वॉइड, वैलिड, वॉइडेबल तीन समझ में आ गए, तीनों में कोई दिक्कत नहीं है। चौथा इलीगल। इलीगल क्लियर करना, इलीगल इज ऑलवेज वॉइड। यानी अगर ए ने बी को सुपारी दी है, सुपारी किसी को टपकाने की, ठीक है ना, ठीक है, हाँ, और ये इसको, अ, ये टपकाएगा, ये बदले में इसको पैसे देगा, मतलब इनके बीच में सुपारी कॉन्ट्रैक्ट हुआ, पैसे देना, मारना, डराना, धमकाना, ऐसा कुछ करना, उसके बदले में पैसे देने। लीगल वैल्यू क्या है, जीरो। ए बी के खिलाफ एनफोर्स कर सकता है, जज साहब इसने सुपारी ली थी टपकाने की, अभी तक टपका नहीं रहा है। अरे जज साहब इसने सुपारी ली थी टपकाने की, पर अभी तक टपका नहीं रहा है, क्या कोर्ट में जा सकता है क्या ए बी के लिए? बी कोर्ट में जाए कि जज साहब इसने कहा था तू उस रमेश को टपका दे, मैंने गोली मार दी उसको, ये पैसे नहीं दे रहा सर, गोली मारी है गोली सर, जान पे खेल के मार के आया हूं मैं, तो भी ये पैसे नहीं दे रहा। क्या ए बी के खिलाफ कोर्ट में जा सकता? नहीं। बी के खिलाफ जाएगा? नहीं। गए तो पहले तो सजा में पड़ेंगे और कॉन्ट्रैक्ट तो एनफोर्स होगा ही नहीं।
<laughs> ये बोलेगा जज साहब ये सुपारी ले ली, मार नहीं रहा, आप बोलो ना इसको मारेगा। बी बोले जज साहब इसे कहने पे मार तो दिया, पैसे नहीं दे रहा, आप पैसे दिलाओ ना। जज साहब कहेंगे रुक तो पैसे को डंडे दिलाता हूँ मैं बाद में पैसे। ऑल इलीगल आर वॉइड, हर इलीगल वॉइड है, but all void are not illegal. All illegal are void, all illegal are void. जो इलीगल है उसकी लीगल वैल्यू जीरो है। अरे भाई जब है ही इलीगल तो काय की लीगल वैल्यू? जो इलीगल इंसिडेंट है, जो इलीगल, इलीगल इवेंट है, जहां पे consideration इलीगल है, जहां कोई इलीगल काम होने की बात चल रही है, उसकी लीगल वैल्यू क्या होगी? जीरो। जब इलीगल है तो लीगल वैल्यू तो जीरो होगी। ठीक है साहब, अगर कोई इलीगल है तो लीगल वैल्यू क्या है? जीरो। ये बात हमको समझ में आनी चाहिए। ऑल इलीगल आर वॉइड, जो इलीगल होगा हमेशा क्या होगा? Void. But all void are not illegal. हर वो एग्रीमेंट जो वॉइड है वो इलीगल होगा? नहीं, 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 ऐसा नहीं है। All illegal are void but all void are not illegal. अब समझो, ऊपर हमने कहा अगर अनसर्टेन है, अगर अनसर्टेन है तो वो वॉइड है। हमने ऊपर कहा अगर अनसर्टेन है तो वो वॉइड है, अनसर्टेन है वॉइड है, इलीगल है क्या? इम्पॉसिबल टास्क था, दोनों को पता था, वॉइड है। दारू पी रखी थी, पागल आदमी है, वॉइड है, इलीगल नहीं है। यानी void is a broader term, void is a broader term. बहुत सारे कारणों से कोई कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो सकता है, और, और, और क्लियर कर ले, इलीगलिटी भी उनमें से एक कारण है। जैसे इम्पॉसिबल होना वॉइड का एक कारण है, minor, idiot, uncertainty, expressly declared void, ये अलग-अलग कारण है वॉइड होने के जिसकी लीगल वैल्यू जीरो हो जाती है। उनमें एक कारण हो गया इलीगल, इलीगल होने से भी लीगल वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। अगर कोई एग्रीमेंट इलीगल है मतलब उसकी लीगल वैल्यू क्या है? जीरो, वॉइड है। तो all illegal are void, void is a broader concept, illegality छोटा कंसेप्ट है। बहुत सारे कारणों से वॉइड हो सकता है, उनमें से एक कारण क्या है? Illegal. All illegal are void but all void are not illegal. All illegal are void but all void are not illegal. दो इंपॉर्टेंट चीजें यहां समझनी जरूरी है। देखो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का फर्स्ट चैप्टर है उसमें हम बहुत टाइम लगाएंगे, बहुत मतलब मैं ज्यादा एक एक पेज को बहुत धीरे धीरे पढ़ाऊंगा। आगे के जो चैप्टर्स हैं उनमें स्पीड कंपैरेटिवली थोड़ी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर बिल्कुल बेसिक है।
बेसिक नए नए टर्म्स आपके सामने आ रहे हैं, नई नई बातें आपके सामने आ रही है। उन वर्ड्स को क्लियर करने में मुझे लगता है कि हमें बहुत डिटेल में और बहुत शांति से क्लियर करना चाहिए। जब हमारा बेस, नींव पूरी मजबूत हो जाएगी और जब बाद में हम टॉपिक को आगे पढ़ेंगे तो हम काफी हद तक फैमिलियर हो चुके होंगे, तो हमारे स्पीड में नेचुरली 10-20% का इंक्रीमेंट आ जाएगा। बहुत फास्ट पढ़ेंगे, दैट मैं वो नहीं कह रहा हूं कि हम बहुत फास्ट पढ़ेंगे, but what I am saying कि आगे की वीडियोस में यू विल ऑब्जर्व कि 10-20% स्पीड नेचुरली इंक्रीज हो गई, क्योंकि हमको अब जो चीज़ें पढ़नी पड़ रही है वो ऑलरेडी हम समझ चुके हैं। हाँ ये तो हमने पढ़ा हुआ है, हाँ ये हमको मतलब पता है, हाँ इस लाइन का मतलब हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, तो उसका बेनिफिट हमको नेचुरली मिलेगा। तो फर्स्ट चैप्टर contract act का, contract act के लिए, पार्टनरशिप के लिए, पार्टनरशिप और सेल्स ऑफ गुड्स के लिए, तीनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको जितना डिटेल में एक एक टर्म का जितना जूस निकाल के पोस्टमार्टम करके आप जितना डिटेल में जाके समझ लोगे ना, आगे उतना फायदे में रहोगे। तो इसलिए हम प्यार से धीरे धीरे पढ़ रहे हैं। यस, वॉइड और इलीगल का डिफरेंस, एक तो ब्रश चल जाता है यार, वॉइड इलीगल, वॉइड और इलीगल का डिफरेंस पढ़ लेते हैं। ठीक है साहब, क्या डिफरेंस है? पहला, वाइडर स्कोप नैरो, वाइडर है नैरो है। दूसरा, ऑल वॉइड are not illegal, all illegal are void. Restitution यानी रिस्टोरेशन ऑफ बेनिफिट यहां होता है, रेस्टिट्यूशन, रिस्टोरेशन नहीं होता है। व्हाट इज रेस्टिट्यूशन और रिस्टोरेशन समझो। रेस्टिट्यूशन या रिस्टोरेशन का मतलब होता है जो सिचुएशन contract से पहले थी वही सिचुएशन वापस क्रिएट हो जाना। मतलब, मतलब ये कि जैसे, आ, मैंने आपको सुपारी दी कि किसी मिस्टर एक्स को टपकाना है, and for that I will give you one पेटी, मतलब 1 लाख रुपए, जिसमें से 20,000 तो एडवांस पकड़, 80,000 काम होने के बाद आपको मैंने 20,000 दे दिए, सुपारी दे दी, contract हो गया। आप नहीं टपका रहे हो, मैं लीगली बात कर रहा हूँ ना, आप नहीं टपका रहे हो। तो अब लीगली मैं कोर्ट में गया, मैंने कहा जज साहब मैंने इसको 20,000 सुपारी दी किसी को मारने के लिए, ये मार नहीं रहा, कोई बात नहीं जज साहब मारना भी नहीं है, पर 20,000 रुपये तो दिलाओ। वो 20,000 रुपये मुझे वापस नहीं मिलेंगे, वो 20,000 रुपये कोर्ट ले जाएगा, कोर्ट रख लेगा, कोर्ट कहेगा भाई सुपारी का पैसा है ना, तो कोर्ट जब्त कर लेगा उस पैसे को, मुझे वापस नहीं मिलेगा। रिस्टोरेशन या रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है कि जो सिचुएशन contract से पहले थी वो सिचुएशन वापस क्रिएट कर देना, कोर्ट नहीं क्रिएट करेगा। कोर्ट क्या करेगा आप समझो, Contract से पहले मेरे पास बीस हजार रुपए थे और contract के बाद कोर्ट ने उस सिचुएशन को वापस रिस्टोर नहीं किया, मुझे वापस बीस हजार नहीं दिलवाए, कोर्ट ने वो बीस हजार रुपए खुद ले लिए। यानी इलीगल में रेस्टिट्यूशन रिस्टोरेशन नहीं होगा। आप वॉइड की बात करो, मैंने आपको बोला कि चार पांच हजार में आपका मोबाइल आप मुझे भेज दो, आपने कहा ठीक है अग्रीड, कल मोबाइल ले लेना आप। मैंने कहा हजार रुपया टोकन पकड़ो, ये हजार रुपया टोकन मनी है और आप मुझे कल पूरा, मतलब आप कल मोबाइल लेके आओगे तो मैं पूरा पैसा आपको दे दूंगा। यानी हमने एडवांस दिया किसी contract को लेकर। अब बात क्या हुई, चार पांच हजार मोबाइल खरीदूंगा, कल आप आए, मैंने तीन हजार और दिए, मैंने कहा चार हजार, आपने कहा नहीं पांच, मैंने कहा आपने चार पांच बोला था, बोले तो मैं तो पांच समझ रहा था, मैंने कहा मैं चार समझ रहा था। कोर्ट में गए, कोर्ट ने कहा भैया मीनिंग अनसर्टेन है, वॉइड है, आपके पास हजार रुपए पड़े वापस इनको दे दो। यानी कोर्ट ने क्या किया, वो स्थिति वापस ला दी जो contract से पहले थी। Contract होने से पहले वो हजार रुपए मेरे थे ना, मेरे पास थे, तो कोर्ट ने आपको बोला कि हजार रुपए आप मुझे दे दो और घर जाओ, सेटलमेंट, contract खत्म, contract नहीं, contract की वैल्यू जीरो है, अपने अपने घर जाओ, दारू पियो, मस्त रहो, मतलब घर जाओ मस्त रहो यार, जीरो है लीगल वैल्यू। यानी वॉइड contract में रिस्टोरेशन होगा, रेस्टिट्यूशन होगा, मतलब जो सिचुएशन contract से पहले थी वो सिचुएशन वापस क्रिएट कर दी जाएगी। No one can enrich himself at the cost of other, दूसरे के खर्चे पर एक को बेनिफिट नहीं होगा। अगर किसी के पास एडवांस या कुछ कैश पड़ा है तो वापस वो रिस्टोर कर दिया जाएगा वॉइड होने पर। लेकिन इलीगल में नहीं होगा, इलीगल में रिस्टोरेशन नहीं होगा, contract से पहले वाली सिचुएशन नहीं होगी, सारा पैसा गवर्नमेंट जब्त कर लेगी, कोर्ट जब्त कर लेगा, रिस्टोरेशन नहीं होगा। क्लियर करना, वॉइड वाले केस में भी minor and idiot, idiot even lunatic हो, और जब अनसाउंड माइंड लिख दूं, इडियट ना लिखूं यहां पे, चलो, इन दो से रिस्टोर नहीं किया जा सकता। यानी आपने माइनर से एग्रीमेंट किया, माइनर को आपने पचास हजार रुपये दे दिए एग्रीमेंट में, और बाद में कोर्ट में गए तो कोर्ट ने कहा कि भैया ये तो वॉइड है, ना तो आप इनके खिलाफ एनफोर्स कर सकते हो, ना ही आपके खिलाफ एनफोर्स कर सकता है। कोर्ट ने कहा वॉइड है, खत्म करो इसको, मान लो। हालांकि माइनर के लिए बहुत डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे थर्ड चैप्टर में, माइनर के लिए भी बहुत डिटेल में बात आएगी। At that time we will discuss मोहरी बीवी वाला जो केस है वो भी हम पूरा डिस्कस करेंगे, काफ़ी बात करेंगे। पर हाँ, फॉर नाउ अभी आप समझ लो कि माइनर वाला एग्रीमेंट तो पूरा वॉइड है, लीगल वैल्यू जीरो है। आपने कहा ठीक है साहब जीरो है सर, घर चले जाते हैं, कोई बात नहीं, पचास हज़ार दिए थे वो दिलवा दो। कोर्ट ने कहा किसको दिए थे, बोले माइनर को। बोले कैसे दिलवाऊं?
बच्चा है, हम बच्चे की प्रॉपर्टी जब्त नहीं कर सकते, हम बच्चे का बैंक अकाउंट जब्त नहीं कर सकते, बच्चे के खिलाफ हमको डिसीजन दे नहीं सकते हैं। आप भूल जाओ, आपके पैसे गए, जाओ घर जाओ, पैसे खत्म आपके, जाओ जाओ बाय बाय। मैंने कहा मेरे पैसे, जज साहब ने बोला कोई पैसे नहीं है, बच्चों को पैसे देते ही क्यों तुम, बच्चों को पैसे दे दे के बिगाड़ते हो, भगो यहाँ से भग। यानी माइनर और अनसाउंड से रिस्टोरेशन नहीं होता है और इलीगल में तो होता ही नहीं है। बाकी कोई भी अगर वॉइड एग्रीमेंट है, वॉइड contract है तो हो जाएगा, ठीक है। एक और चीज, जो साथ वाले कोलेट्रल एग्रीमेंट्स होंगे, साथ वाले कोलेट्रल एग्रीमेंट्स, उनकी लीगल वैल्यू क्या होगी वॉइड और इलीगल दोनों में, आप समझना। मुझे सुपारी देनी है, कोई डॉन है पप्पू पेजर नाम का, उस पप्पू पेजर को जाके मुझे सुपारी देनी है, टपकाना है किसी को। जो मैं आपके पास आया, मैंने कहा यार वो पप्पू पेजर को यार अपन, अ, सुपारी देना चाह रहे हैं, तेरा तो अच्छा मित्र है, तू मिलवा दे यार। तेरे को रिक्वेस्ट किया, मैंने कहा यार तू प्लीज़ मिलवा दे यार, क्या है, उसको एक पेटी दूंगा सुपारी के, दस हज़ार तू ले लेना मिलवाने के, और तो क्या है। यानी मैं आपको दस हज़ार दे रहा हूं, बदले में आप क्या कर रहे हो, पप्पू पेजर से मिलवा रहे हो सुपारी के लिए। मेन एग्रीमेंट हो गया मेरा और पप्पू पेजर का, मेरा और पप्पू पेजर का, जिसमें हम एग्रीमेंट क्या कर रहे हैं, टपकाने का। और इसका कोलेट्रल एग्रीमेंट हो गया आपका और मेरा, कोलेट्रल एग्रीमेंट हो गया आपका और मेरा। भैया मेन एग्रीमेंट है ना मेरा और पप्पू पेजर का, उसका एक साथ का एग्रीमेंट हो गया कि मैं आपको पैसे दे रहा हूं और आप मेरे को उससे मिलवाओगे, मैं आपको पैसे दे रहा हूं बदले में आप मेरे को उससे मिलवाओगे। यही हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं होगी इस बात में, ठीक है साहब। मेन एग्रीमेंट पप्पू पेजर को सुपारी देने वाला मेन एग्रीमेंट कैसा है, इलीगल। मेन एग्रीमेंट कैसा है, इलीगल है साहब। तो law कहता है अगर मेन इलीगल है तो उसका कोलेट्रल, कोलेट्रल एग्रीमेंट भी इलीगल ही होगा, गलत ही होगा, क्योंकि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, किसी इलीगल एक्टिविटी को प्रमोट करना। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, किसी इलीगल एक्टिविटी को प्रमोट करना। इसीलिए इसकी लीगल वैल्यू क्या मान के चलेंगे हम, जीरो, वॉइड है, ये भी इलीगल है। ऑल इलीगल आर वॉइड, इलीगल है मतलब वॉइड तो है ही, लीगल वैल्यू उसकी जीरो होगी। यानी अगर मेन एग्रीमेंट इलीगल है तो उसका कोलेटरल एग्रीमेंट, मेन एग्रीमेंट अगर इलीगल है तो उसका कोलेटरल एग्रीमेंट भी इलीगल होगा, वॉइड होगा, उसकी वैल्यू जीरो होगी। अब मानो मुझे कोई एक माइनर है, कोई अठारह साल से छोटा है, उससे मुझे कोई काम है, उससे मुझे कोई एग्रीमेंट करना। मान लो अठारह छोटा बहुत अच्छी पेंटिंग करता है, बहुत अच्छा पेंटर है, मैंने कहा पैसा दूंगा तो मेरी पेंटिंग बना दे, उससे मुझे काम है। कोई पेंटिंग बनवानी है, गर्लफ्रेंड को गिफ्ट देनी है, मैंने कहा उससे बनवाते हैं, अच्छी पेंटिंग बनाता है, गर्लफ्रेंड राजी, उससे एग्रीमेंट हो जाएगा। मैं आपके पास आया, मैंने कहा भाई यार तू वो छोटू को जानता है ना यार, बहुत बढ़िया पेंटर है यार, छोटा सा बच्चा पर पेंटिंग बहुत बढ़िया करता है, उससे मिलवा दे यार, पेंटिंग बनवानी है यार, बहुत ज़रूरी है। तूने कहा मिलवा तो दूंगा लेकिन मिलवाने के पाँच सौ रुपये लूंगा। मैंने कहा यार ठीक है ले लेना आप तो, और तो क्या है। अब वापस मेन एग्रीमेंट क्या होगा मेरा और छोटू का? मेरा और छोटू का मेन एग्रीमेंट क्या? पेंटिंग बनाना। कोई इलीगलिटी है क्या इसमें? अरे पेंटिंग बनाना कोई कानूनन जुल्म है क्या? नहीं है ना, इलीगलिटी नहीं है। लेकिन हाँ एक चीज गलत है। एक चीज क्या गलत है? एक चीज क्या गलत है इसमें? सिर्फ एक छोटी सी चीज गलत है कि वो माइनर है, छोटू माइनर है। माइनर है मतलब एग्रीमेंट कैसा होगा? वॉइड। कोर्ट में जाके एनफोर्स तो कर ही नहीं सकते, लीगल वैल्यू क्या होगी? वॉइड। कोर्ट में जाके एनफोर्स नहीं कर सकते, लीगल वैल्यू क्या होगी? वॉइड। मेन एग्रीमेंट मेरा और छोटू का वॉइड है, मेन एग्रीमेंट मेरा और छोटू का वॉइड है, उसका कोलेटरल एग्रीमेंट आपका और मेरा, यानी वॉइड एग्रीमेंट का कोलेटरल एग्रीमेंट देख रहे हैं अभी अपन। पहले भी कोलेटरल था लेकिन वो इलीगल का कोलेटरल था, अभी वॉइड का कोलेटरल है, और वॉइड का जो कोलेटरल होता है वो वैलिड माना जाता है। वॉइड का जो कोलेटरल होता है वो वैलिड माना जाता है। अब समझो इलीगल वाले में चक्कर क्या था, आपका और मेरा एग्रीमेंट तो अच्छा ही था, मैं आपको पैसे दे रहा हूं, आप किसी से मिलवा रहे हो, अब वो पप्पू पेजर है कि वो छोटू चमचा है, कुछ भी हो, हमें क्या करना, मैं तो पैसे दे रहा हूं किसी से मिलवाने के। लेकिन जब मेन एग्रीमेंट इलीगल होता है तो मिलवाना या जो भी हमारा कोलेटरल एग्रीमेंट है उस कोलेटरल एग्रीमेंट का ऑब्जेक्टिव एक इलीगल एक्टिविटी को सपोर्ट करना हो गया। अगर मेन एग्रीमेंट ही इलीगल है तो उसका जो कोलेटरल एग्रीमेंट है उसका, उसका मोटिव क्या हुआ? किसी इलीगल एक्टिविटी को सपोर्ट करना। और अगर उसका मोटिव ही किसी इलीगल एक्टिविटी को सपोर्ट करना है तो टेक्निकली वो क्या हो गया? टेक्निकली वो क्या हो गया? इलीगल। टेक्निकली वो क्या हो गया? इलीगल, अनलॉफुल ऑब्जेक्ट हो गया ना उसका, उसका ऑब्जेक्टिव हो गया किसी इलीगल एक्टिविटी को सपोर्ट करना, इलीगल। और अगर मेन एग्रीमेंट सिर्फ वॉइड है, मेन एग्रीमेंट सिर्फ वॉइड है, उसमें, उसमें और कोई पंगा नहीं, खाली वॉइड है, तो अब आपका और मेरे एग्रीमेंट में गलत क्या? ऑब्जेक्टिव किसी इलीगल टास्क को प्रमोट करना है? नहीं, पैसा लेना, किसी से मिलवाना, माइनर से मिलवाना कोई इलीगल बात थोड़ी होती है। दिस एग्रीमेंट इज वैलिड, चलेगा, लीगल है। एक लास्ट हमारे पास बचता है अन, अन अनफोर्सिएबल contract, unenforceable contract. Unenforceable, जिसको एनफोर्स नहीं कर सकते, क्लियर करना। All unenforceable are technically void, क्योंकि जो एनफोर्स नहीं हो सकता मतलब उसकी लीगल वैल्यू जीरो ही हो गई, तो वो वॉइड हो गया, एनफोर्स नहीं हो सकता। अनएनफोर्सेबल तब बोलते हैं जब सर्वगुण संपन्न है, सब कुछ सही है, मेजर है, हाँ साहब मेजर है, साउंड माइंड है, हाँ साहब साउंड माइंड है, फ्री कॉन्सेंट है, हाँ साहब फ्री कॉन्सेंट है, law ने वॉइड किया, बोले नहीं नहीं नहीं, नहीं law ने कोई उंगली नहीं की, फॉर्मेलिटीज वगैरह रिटर्न वगैरह अगर चाहिए था तो किया पूरा, हाँ जो जैसा चाहिए था वैसा पूरा किया, तो फिर तब समस्या क्या है? सब टेक्निकल मिस्टेक हो गई, टेक्निकल मिस्टेक हो गई। क्या टेक्निकल मिस्टेक हो गई? क्या टेक्निकल मिस्टेक क्या हुई बताओ तो सही भाई। टेक्निकल मिस्टेक ये हो गई कि हमने जब प्रिंटिंग किया तो रामलाल की जगह हमने गलती से श्यामलाल लिख के एग्रीमेंट कर दिया। अब नाम तो रामलाल था, हमने श्यामलाल कर दिया, टेक्निकल मिस्टेक हो गई, we can't enforce it now, typing mistake हो गई। ठीक है, हमने लिखा तो था वैल्यू 1 0 0 0 0 0 0 0, लेकिन एक पानी की बूंद ऐसे टपकी और जब हमने उस पानी की बूंद को ऐसे यहाँ से पहुँचना चाहा तो वन भी चला गया और फिर हमारे पास बचा सिर्फ zero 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 zero. तो अब जीरो जीरो की तो कोई वैल्यू होती नहीं है, consideration जीरो हो गया तो उसका लीगल वैल्यू खत्म हो गया। Technically we can't enforce it because of technical mistake, typing में प्रिंटिंग में कुछ मिस्टेक हो गया, टेक्निकल मिस्टेक के कारण ऑल गुड, बट एक मिस्टेक के कारण, एक छोटी सी टेक्निकल मिस्टेक के कारण उसका लीगल वैल्यू जीरो हो गया, जिसे हम बोलते हैं अनएनफोर्सिएबल। यस, एक बार यहां हम देख लें, आ, हम लोगों ने वैलिड पढ़ लिया, वॉइड पढ़ लिया, वॉइडेबल पढ़ लिया, इलीगल पढ़ लिया, अनएनफोर्सेबल पढ़ लिया। मैं क्लियर कर दूं, वॉइड contract दो तरीके के होते हैं, वॉइड भी दो तरीके के होते हैं, मैं क्लियर कर रहा हूं। एक तो होता है वॉइड contract, एक होता है वॉइड एग्रीमेंट। जब बना तब से लीगल वैल्यू जीरो है, अनसर्टन था लीगल वैल्यू जीरो थी, इम्पॉसिबल टास्क था लीगल वैल्यू जीरो थी, इलीगल था लीगल वैल्यू जीरो थी, जब बना तब से जीरो था, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, void agreement. Void agreement means void ab initio. Page पे लिख दूं क्या, पेज पे स्पेस हो तो साला पेज तो ऐसे भर भर के लिखे हैं अपन ने, चलो यही लिखता हूं मैं। वॉइड एग्रीमेंट का मतलब क्या है, वॉइड अब इनिशियो मतलब शुरुआत से वॉइड, इफेक्टिवली वो कभी contract बना ही नहीं, जब बन रहा था तभी वॉइड था, एनफोर्सेबल नहीं था, तो उसको हमने वॉइड एग्रीमेंट ही नाम दे दिया। contract तो कब होता है, वो एग्रीमेंट जो एनफोर्सेबल हो, और जब बना तभी उसमें प्रॉब्लम थी, तभी उसमें कीड़ा था, तभी उसमें वायरस लगा हुआ था, यानी वो एनफोर्स तो हो ही नहीं सकता था। जब एनफोर्स हो ही नहीं सकता था तो उसको हम क्या बोलेंगे, वॉइड एग्रीमेंट।
एक होता है वॉइड contract, बना तब सही था। मैंने आपको बोला मैं आपको law पढ़ाऊंगा, आप मुझे बदले में फीस दोगे। मान लो मेजर है दोनों पार्टीज, पढ़ाना पैसा लेना कहीं गलत नहीं है, फ्री कॉन्सेंट है, सब कुछ सब सर्वगुण संपन्न है, सब सही है। मैं कोर्स पूरा करा उससे पहले ही मर गया, मान लो, मतलब ऊपर वाले से दुआ करो इतना जल्दी ना मरूं, कोर्स पूरा करा के मरूं, <laughs> लेकिन मान लो मैं कोर्स पूरा कराने से पहले ही निपट लिया, ठीक है। इसका मतलब जब contract बना था then it was all good, but subsequent impossibility, ये एक वर्ड यूज कर रहा हूं, सबसीक्वेंट इम्पॉसिबिलिटी, बाद में ऐसा कोई इवेंट हो गया कि वो ट्रांजैक्शन ही इम्पॉसिबल हो गया। अब देखो, आपने अगर मेरे से बाइक खरीदने का एग्रीमेंट किया होता कि सर पचास हजार रुपए में आपकी बाइक खरीदेंगे, डेट डिसाइड होगी पच्चीस जुलाई को, पचास हजार रुपए लेकर आओगे, पच्चीस जुलाई जो भी डेट है, मतलब ठीक है ना, पच्चीस तीस जुलाई, मतलब ठीक है, कोई भी एक डेट थी, हमने डेट डिसाइड कर ली, इस डेट के दिन आप, आप, आ, <clears throat> मेरे पास पैसा लेकर आओगे और मैं आपको बाइक दूंगा। और मान लो पच्चीस जुलाई से एक दिन पहले चौबीस जुलाई को मैं स्वाहा। वापस क्लियर कर रहा हूं मैं आपको, वापस क्लियर कर रहा हूं, डेट कुछ भी हो, हम ये कह रहे हैं कि जिस दिन हमारा contract कंक्लूड होना था, contract बन तो पहले ही गया, मैं बाइक दूंगा, पचास हजार दोगे, done, decide, done, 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 हमने चीयर्स भी कर लिया, प्रॉमिस भी कर लिया, ऐसा करके पक्का प्रॉमिस भी कर लिया, सब सेट हो गया, हाई फाइव दे दिया, सब डन, मतलब contract वाज डन, लेकिन उसका एग्जीक्यूशन जिस डेट को होना था उससे एक दिन पहले मैं मर गया। क्या हमारा contract वैलिड है? हाँ बिल्कुल वैलिड है। कैसे वैलिड है? अरे भाई बाइक थोड़ी मरी है, मैं मरा हूं ना, बाइक घर पे पड़ी है। जो भी मेरा लीगल इनहेरिटेंट होगा, जो भी मेरा लीगल रिप्रेजेंटेटिव होगा, लीगल हायर होगा, आप उसको पैसे देना, बाइक ले जाना, contract तो हो सकता, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन as far as teaching is concern, it depends upon the personal ability. मैं मर गया, मैं बोलूँ मेरे जगह पे आप एक काम करो, मेरी बेटी उससे पढ़ लेना, लीगल रिप्रेजेंटेटिव मेरी वही चार साल की law पढ़ा देगी आपको, मस्त पढ़ाएगी law, मतलब मजा आ जाएगा। इट्स प्रैक्टिकली आप समझो, कुछ चीजें पर्सनल एबिलिटी पे डिपेंड करती है, टीचिंग भी वही है, पर्सनल एबिलिटी पे डिपेंड करता है। आपने फीस जमा कराई मेरे से पढ़ने की और मैं पूरा पढ़ाने से पहले ही मर गया, तो हमारा contract अब क्या हो चुका है, वॉइड। आप मेरे लीगल रिप्रेजेंटेटिव पे केस करो, नहीं कर सकते एनफोर्सिबिलिटी के लिए। आप वो कैसे एनफोर्स करेगा, वो कैसे पढ़ाएगा, उसमें योग्यता होगी नहीं तो वो आप पे केस करे फीस के लिए। हाँ, कोर्ट एक बात जरूर बोलता है कि अगर मान लो सौ रुपया फीस थी और थर्टी परसेंट सिलेबस हो चुका है, सौ रुपया फीस थी, थर्टी परसेंट सिलेबस हो चुका है, तो my legal representative will have, will have right to charge thirty rupees from you. और अगर आप सौ रुपये पूरे जमा करा चुके थे तो you will have a right to charge seventy rupees back, जो हमने बोला रिस्टोरेशन।
दोनों में से किसी भी पार्टी को नुकसान फायदा नहीं होना चाहिए। थर्टी परसेंट कोर्स पढ़ा, थर्टी परसेंट पैसा दे दो, खत्म बात। या थर्टी परसेंट पैसा काट के बाकी मेरा लीगल रिप्रेजेंटेटिव आपको रिटर्न कर देगा, क्योंकि contract अब क्या हो चुका है, वॉइड। और वॉइड जब जब होगा वहां वहां रिस्टोरेशन होगा, और रिस्टोरेशन कर दिया गया, आपका जो हक बनता था आपको वापस दे दिया। सर contract से पहले वाले सिचुएशन, हाँ जिस दिन वॉइड हुआ था उससे पहले वाली सिचुएशन, जिस दिन वॉइड हुआ था उस दिन तक आप थर्टी परसेंट सिलेबस पढ़ चुके थे और मैं थर्टी परसेंट इनकम को एक्रू कर चुका था, तो थर्टी परसेंट का सेटलमेंट तो होगा, बाकी का पैसा आपको मिल जाएगा। वॉइड जिस दिन हुआ उस दिन तक का सेटलमेंट तो होगा ना, उस दिन तक जितना परसेंट अपन पढ़ चुके थे उसकी तो बात होगी होगी। एक बार हम मॉड्यूल से देख लेते हैं, क्लास कंक्लूड करते हैं, फिर आगे नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में। Yes, valid contract, An agreement which is binding and enforceable is a valid contract. It contains all the essential elements of a valid contract. मैंने कहा ना सर्वगुण संपन्न। Void agree, uh, contract, a contract which ceases to be enforceable by law becomes void when it ceases to be enforceable. Thus, void contract is one which cannot be enforced by court of law. यानी कोर्ट में जाके आप उसको एनफोर्स नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो एनफोर्स करने के लिए सीज कर दिया गया, उसको रोक दिया गया है। कारण कुछ भी हो सकता है सीज होने का, इलीगलिटी कारण हो सकता है, अनसर्टेनिटी कारण हो सकता है, इम्पॉसिबिलिटी कारण हो सकता है, कोई भी कारण हो सकता है। Mister X agrees to write a book publisher after few days X dies in an accident, जैसे मेरा वाला एग्जांपल था वैसे ही। Here the contract becomes void due to impossibility of performance. मैंने कहा ना परफॉर्म करना इम्पॉसिबल है, क्योंकि बुक लिखनी है, वापस बुक लिखना उसके पर्सनल कॉम्पिटेंट पर आता है। अगर बाइक बेचना, कार बेचना होता तो पर्सनल कॉम्पिटेंट पे नहीं होता। A contract with B, owner of a factory, for the supply of 10 tons of sugar, but before the supply is effected, the f-, uh, fire caught in the factory and everything was destroyed. Here the contract becomes void. It may be added by the way of clarification that when the contract is void, it is not a contract at all, but the purpose of identifying it, it is called to be void contract. बिल्कुल उन्होंने सही कहा, बोले कि जब void contract है तो technically contract है ही नहीं, it is not contract, but just for to identify कि contract नहीं है इसलिए हम बोल रहे हैं कि वो void contract है। आप समझो, कोई व्यक्ति गोरा है, काला नहीं, हम बोलते हैं ये काला नहीं है, गोरा नहीं बोल के हम क्या बोल रहे हैं, काला नहीं है। तो काला वर्ड क्यों यूज कर रहे हैं ये समझाने के लिए वो काला नहीं है। क्लियर है? वही बात यहां पे हो रही है, जो वॉइड contract है वो contract है ही नहीं। जब एनफोर्सिंग contract की पहली बात ही क्या थी, एग्रीमेंट प्लस एनफोर्सिबिलिटी, जो एनफोर्स हो ही नहीं सकता वो contract कैसे होगा, संभव ही नहीं है। जो एनफोर्स हो ही नहीं सकता वो contract कैसे होगा, संभव ही नहीं है। तो contract वर्ड क्यों यूज कर रहे हो, वॉइड के आगे contract क्यों लिख रहे हो, contract इसलिए लिख रहे हो contract नहीं है, ये समझाने के लिए, बताने के लिए वो contract नहीं है।
यहाँ पे सिर्फ आपको वॉइड कॉन्ट्रैक्ट समझाया गया, क्लियर कर दूं आपको, वॉइड एग्रीमेंट नहीं समझाया गया। इसने बोला, अ, a contract which ceases to be enforceable, यानी जो बाद में सीज हो जाता है, वो सब्सिक्वेंट वॉइड की ये बात बोली इसने। वॉइड अब इनिशियो के लिए law में अलग से कुछ नहीं लिखा हुआ, पर बहुत सी जगह आगे वर्ड आएगा वॉइड एग्रीमेंट, कभी कभी आएगा वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, तो आपको कंफ्यूजन ना हो वॉइड एग्रीमेंट यहाँ क्यों लिखा हुआ है, यहाँ वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्यों लिखा हुआ है, तो क्लियर कर लेना। जो शुरुआत से वॉइड होगा उसके लिए वॉइड एग्रीमेंट लिखा रहेगा और जो बाद में वॉइड होगा उसके लिए वॉइड कॉन्ट्रैक्ट लिखा रहेगा। Voidable contract, an agreement which is enforceable by law at the option of one or more parties, यानी एक या कुछ पार्टियों के लिए वो एनफोर्सेबल है, लेकिन not at the option of other parties, दूसरों के लिए एनफोर्सेबल नहीं है। किसके लिए एनफोर्सेबल है? जो एग्रीव्ड पार्टी होगी, जो पीड़ित पक्षकार होंगे, जिनके साथ बुरा हुआ है, एग्रीव्ड पार्टीज। मान लो एक कॉन्ट्रैक्ट में तीन पार्टीज हैं, एक ने धोखा दिया दो को, तो दो एग्रीड पार्टीज है, दोनों एनफोर्स कर सकती है उस धोखेबाज के अगेंस्ट में, कोई दिक्कत नहीं है। Uh, this is fact means where one parties to the agreement is in position or is legally entitled or authorized to avoid performing his part, यानी वो मना कर सकता है कि मैं नहीं करूंगा। वही मैंने बोला ना, सर में बंदूक रखी मना कर दे साहब, सर में बंदूक थे साहब मैं तो नहीं करूंगा, यानी वो चाहे तो अवॉइड कर सकता है, इसलिए उसको अपन क्या बोल रहे हैं, void able, void plus able, then the agreement is status और बिकम्स वॉइडेबल। वॉइडेबल में अगर मना कर दे तो फिर वो क्या हो गया, वॉइड हो गया, और हाँ कर दे तो वो वैलिड रह जाएगा। Such a right might arise from the fact that the contract may have been bought out by one party, coercion use हुआ, undue influence use हुआ, fraud use हुआ, misrepresentation use हुआ। Mistake नहीं लिखा है यहाँ, mistake से void होता, mistake अपन अलग से और discuss करेंगे। Hence the party has a right to treat it as a voidable contract. उसके पास right है, वो चाहे तो मना कर सकता है और वो चाहे तो उसको आगे continue कर सकता है, उसकी मर्जी पर है। At this, uh, juncture, it would be desirable to know the distinction between void and voidable. Void और voidable का difference समझ लेते हैं। Uh, definition, if void contract cannot be enforced at all, जबकि voidable agreement जो होता है वो enforceable होता है कुछ के लिए और कुछ के लिए नहीं होता है। टेक्निकली हमने बोला कि यहाँ पे enforceability दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है कि, uh, एक पार्टी के लिए enforceable है, दूसरे के लिए नहीं है। Nature by nature void contract is valid at the time when it is made. Void contract जो है जब बनाया गया था तब वैलिड था, क्योंकि वॉइड कॉन्ट्रैक्ट लिखा ना, वॉइड एग्रीमेंट नहीं लिखा। कॉन्ट्रैक्ट कब लिखेंगे, जब बना तब तो सही, बाद में वॉइड हुआ। शुरुआत से ही वॉइड है तो उसको क्या लिखते हैं, वॉइड एग्रीमेंट। उसको क्या लिखते हैं, वॉइड एग्रीमेंट। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट जब बना तब सही था, बट बाद में अनएनफोर्सेबल हो गया या किसी ना किसी कारण से वॉइड हो गया कोई subsequent development of events like supervening impossibility. Supervening impossibility का मतलब होता है सबसीक्वेंट इम्पॉसिबिलिटी। सुपरवेनिंग इम्पॉसिबिलिटी या सबसीक्वेंट इम्पॉसिबिलिटी एक ही बात है। या कोई बाद में इलीगलिटी हो गई, law पास हो गया, मैंने आपको बोला मैं आपको गेहूँ बेचूँगा पचास रुपए किलो पे, सरकार ने बोला कि यार मार्केट में फूड ग्रेन्स की प्राइसेस बहुत बढ़ रही है, उस पर कंट्रोल लगा दिया, लिमिट लगा दिया कि इस प्राइस से ऊपर नहीं बेच सकते, या प्राइवेट सेल परचेज हो ही नहीं सकते, जो भी सेल परचेज होगी सब गवर्नमेंट संभालेगी, पब्लिक को बेसिक नेसेसरी का आइटम भी नहीं मिल रहा, तो नेसेसरी कमोडिटी में डाल के गवर्नमेंट ने सिचुएशन को देखते हुए, महँगाई को देखते हुए कभी एक्सट्रीम केसेस में ऐसा गवर्नमेंट कर भी सकती है कि आप गेहूँ चावल नहीं बेचोगे, जिसको बेचना गवर्नमेंट को बेचो, गवर्नमेंट पब्लिक को अवेलेबल करवाएगी। तो अब गेहूँ बेचना ही गवर्नमेंट ने इलीगल कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा, void. Repudiation of voidable contract, यानी अगर कोई वॉइडेबल contract और सामने वाला बंदा बोल दे कि मैं तो नहीं करूंगा साहब, मेरे सर पे बंदूक थी, मुझे धोखा दिया गया, यानी वो वॉइडेबल अब क्या हो गया, वॉइड हो गया, उसने मना कर दिया, वो एनफोर्स सामने वाला एनफोर्स कर ही नहीं सकता और मैं मना कर चुका हूँ, मैं तो करूंगा ही नहीं contract को पूरा, तो वो टेक्निकली क्या हो चुका है, वॉइड। तो उसको बोलते हैं रेप्यूडिएट करना। रेप्यूडिएट करना यानी अपना ऑप्शन जो है वॉइड करने वाले, उस वॉइड करने वाले ऑप्शन को एक्सरसाइज करना, यानी आपके पास अधिकार था, आप बोल सकते थे कि वॉइड है मैं तो नहीं मानूंगा, और आपने वो अपना अधिकार एक्सरसाइज कर लिया, आपने वो अपना अधिकार का उपयोग कर लिया, आपने बोल दिया कि देखो ये तो वॉइड है, मैं तो नहीं मानूंगा, तो उसको बोलते हैं रेप्यूडिएट करना। Voidable contract also render the contract void, उससे भी contract क्या हो जाता है, void. Similarly contingent contract become void when the occurrence on the event becomes impossible. मैंने बोला कि एक शिप अमेरिका से इंडिया आ रहा है, उसमें टीवी सेट्स हैं, मैंने खरीदे हैं, वो जैसे शिप इंडिया आ जाएगा मैं आपको हंड्रेड टीवी सेट्स सेल कर दूंगा एट दिस प्राइस, कोई भी प्राइस सेट हो गई, मैं आपको सौ टीवी सेट सेल कर दूंगा। इसको अपन बोलते हैं Contingent contract. Contingent contract मतलब वो contract जो किसी ना किसी इवेंट पर डिपेंड करता है, या इवेंट क्या है, शिप का इंडिया आना। इवेंट क्या है, शिप का इंडिया आना। और जैसे शिप इंडिया आएगा तो मैं क्या करूंगा आपको, मैं जैसे शिप इंडिया आएगा तो मैं क्या करूंगा, मैं आपको सौ टीवी सेट जो भी हमारी प्राइस डिसाइडेड उस पर बेचूंगा। टीवी सेट बेचना, प्राइस डिसाइड करके, दोनों मेजर पार्टीज हैं, फ्री कॉन्सेंट है, सर्वगुण संपन्न है, इट इज valid contract, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक इवेंट है जिसमें वो valid contract डिपेंड करता है, दैट इज शिप का इंडिया आना। उस इवेंट के ऊपर डिपेंडेंसी के कारण इसको बोलते हैं Contingent, कि आया तो टीवी सेट दूंगा, नहीं आया तो नहीं दूंगा, Contingent हो गया। अब अगर Contingent contract का जो इवेंट था वो इम्पॉसिबल टू हैपन हो जाए, मतलब शिप रास्ते में डूब जाए, मतलब कभी भारत आएगा क्या, नहीं, वो तो रास्ते में डूब चुका है, डूब गया तो अब इंडिया नहीं आएगा, जब इंडिया नहीं आएगा तो मैं आपको टीवी सेट दे ही नहीं सकता। अब हमारा टीवी सेट वाला एग्रीमेंट क्या हो चुका है, वॉइड, उसकी लीगल वैल्यू क्या हो चुकी है, zero. On the other hand voidable contract would remain valid until rescinded रेप्यूडिएट करना है, रिसिंड करना एक ही बात है, रिसिंड और रेप्यूडिएट करना एक ही बात है, अपने अधिकार का उपयोग करना, contract को वॉइड कर देना। जब तक रिसिंड नहीं किया जाएगा तब तक वो contract क्या रहेगा, वैलिड। यानी जब तक मैं कोर्ट में जाकर जज साहब को ना बोलूँ जज साहब सर पे बंदूक रखी थी मैं तो नहीं मानूंगा, तब तक तो contract वैलिड है, मैं भी अपना परफॉर्म करूंगा, आप भी अपना परफॉर्म करो। जिस दिन मुझे लगे परफॉर्म नहीं करना, मैं कोर्ट में जाके बोल दूंगा जज साहब सर पे बंदूक थी, मैं कैसे परफॉर्म करता, मेरी तो मूड ही नहीं परफॉर्म करने का। By the person who has the option to treat is voidable, the right is treat, uh, it as voidable does not invalidate the contract until such right is exercised. Clear है? भाई आपने सर पे बंदूक रखी, मेरे पास अधिकार है कि मैं उसको वॉइड कर सकता हूँ, लेकिन जब तक मैं अपने उस अधिकार को एक्सरसाइज नहीं करूंगा, उस अधिकार का उपयोग नहीं करूंगा, जब तक मैं उसको वॉइड नहीं करूंगा। मैं आपसे पैसे लेते रहूं, आपने बोला कि भाई आप दो दो लाख रुपए करके मुझे इंस्टॉलमेंट दोगे और फिर प्रॉपर्टी मैं आपके नाम पे करूंगा, बीस लाख की प्रॉपर्टी सर पे बंदूक रख के आपने दस लाख में यहाँ करवा ली, आपने पहला दो लाख दिया मैंने ले लिया, दूसरा दो लाख दिया दे लिया, तीसरा दो लाख दिया दे दिया, अब चौथे में आप मुझे पूरा पैसा देने वाले हो, मान लो चार लाख, और मुझे आपको पेपर्स देने हैं, तो अभी तक contract कैसा है, वैलिड ही है। मैं अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज कर ही नहीं रहा हूँ, मैं तो पैसा ले रहा हूँ और आपको चीज़ देने को तैयार हो रहा हूँ, ठीक है। हाँ, अगर मैं बोल दूं कि नहीं नहीं साहब, ना तो मैं पैसे लूंगा ना मैं चीज़ दूंगा, कोर्ट में चला गया, जैसा आप सर पे बंदूक रख के यहाँ करवाई थी, पहले वाले दो लाख देने आया था तब भी सर पे बंदूक थी, अब मैं इसे पैसे नहीं ले रहा हूँ, आप देखो इसको, संभालो इसको, तो law क्या बोलता है, now you have exercise your right, now the contract is void, अब उसकी लीगल वैल्यू जीरो हो चुकी है। हाँ, एक बार आप बोल दो कि जज साहब मैं तो नहीं करूंगा, सर पे बंदूक थी, चार दिन बाद आप बोलो नहीं नहीं यार दस लाख में प्लॉट बिक रहा था तो ठीक ही था, अब तो प्लॉट की वैल्यू बहुत कम हो गई यार, जज साहब जज साहब वो सर पे बंदूक थी तो कोई बात नहीं, ठीक है ठीक है, म-, मेरी तरफ से हाँ है जज साहब, ऐसा नहीं चलता। Once you have exercised your right, the contract becomes void, and void means zero legal value, वो कभी भी लीगल नहीं हो सकता, उसकी वैल्यू कभी बढ़ नहीं सकती है, क्लियर कर लेना। लेकिन जब तक आप अपना ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करोगे तब तक contract क्या माना जाएगा, valid. All contract caused by coercion, undue influence, fraud, misrepresentation are voidable. Generally contract caused by mistake is void. Mistake वाला वॉइड होता है जो अपन बाद में डिस्कस करेंगे, मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मिस्टेक को अपन बाद में डिस्कस करेंगे। ये डिफरेंस सारे जो हैं वो हम ऊपर पढ़ चुके हैं, उसी को आपको टेबल में दे रखा है, आपको पढ़ना है। फिर illegal contracts, it is a contract which is law which the law forbids to be made. Law मना करता है नहीं करना, सुपारी देना, मर्डर करना, law मना ही करता है ना इसके लिए। The court will not enforce such a contract but also the connected contracts, उसको भी नहीं करेगा, उसे कनेक्टेड कॉन्ट्रैक्ट्स को भी, मैंने कहा ना कोलेटरल जो होंगे, कनेक्टेड जो उसके साथ वाले होंगे। All illegal agreements are void but all void agreements are not necessarily illegal. Her illegal void होगा पर सारे वॉइड इलीगल हो जरूरी नहीं है। और इलीगल के लिए contract लिखते हैं वर्ड, टेक्निकली इलीगल तो एग्रीमेंट ही होता है, क्योंकि जब वो इलीगल है तो उसकी लीगल वैल्यू है ही नहीं, तो काय का contract जब एनफोर्सेबल है ही नहीं तो।
Contract that is immoral, opposed to public policy or illegal in nature. Similarly, if R agrees to, uh, sell, agrees with S to purchase brown sugar, it is illegal agreement. देखो इमोरल वाला, जैसे मैंने कहा था प्रोस्टिट्यूशन वगैरह इमोरल है तो वो इलीगल भी है इंडिया में, जहाँ एक्सेप्टेबल नहीं है। अपोज टू पब्लिक पॉलिसी हम बाद में बात करेंगे। अपोज टू पब्लिक पॉलिसी में बहुत सारी चीज़ें आएगी, restraint of trade, restraint of marriage, ऐसी बहुत सारी चीज़ें, तो उनमें काफ़ी सारे इलीगल नेचर के होते हैं। Similarly if R agrees to sell brown sugar, brown sugar मतलब गुड़, ब्राउन ब्राउन कलर की शक्कर होती है ना गुड़, उसकी बात नहीं कर रहा है ये, उस ब्राउन शुगर की बात कर रहा है, ठीक है। तो सरकार ने बैन कर रखा है ब्राउन शुगर के सेल परचेज को, तो it is illegal. According to section G, the, uh, an agreement not enforceable by law is void. जो enforceable by law ना वो void होगा। The act has specified various factors due to which an agreement may be considered as void agreement. बहुत सारे कारण बता रखे हैं जिससे वो void agreement हो जाता है। One of these factors is unlawfulness. उनमें से एक कारण क्या है? Unlawfulness of object and consideration of the contract, या तो object या consideration. That is illegality of the contract which makes it void. यानी illegality एक कारण है, unlawful object होना, unlawful, uh, consideration होना मतलब illegality होना, illegality एक कारण है। The illegal and void agreement differs from each other in the following aspects. Scope. All illegal agreements, देखो ये वर्ड बिल्कुल सही है, illegal के लिए agreement word ही यूज होना चाहिए। law में कहीं contract लिखा है तो law खुद मानता है कि भैया हमको नहीं लिखना चाहिए था, law फिर उसको कहता भी है कि भैया तो शुरू से ही void है। All illegal agreements are void, however all void agreements are not illegal. Despite this, there is similarity between illegal and void agreement that in both the cases void ab initio and cannot be enforceable by law. ये कह रहा है illegal agreement और void agreement, contract नहीं लिखा, agreement बोला ये void ab initio होते हैं, तो agreement है तो void ab initio होगा, contract होगा तो void ab initio नहीं होगा, वो तो subsequent void होगा। एक बात क्लियर करना, illegal is always void agreement, not void contract. छोटी छोटी बातें, इन पे आप ध्यान दोगे ना, आप कंसेप्ट्स क्लियर कर लोगे ना, आपको मजा आएगा, law पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा। कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं, इलीगल जिसकी हम यहां बात कर रहे हैं, इलीगल एग्रीमेंट की, illegal agreement, it is always void agreement, not void contract. Illegality हमेशा वॉइड एग्रीमेंट के लिए ही है। आप समझो, मैंने आपसे एक्स कमोडिटी के सेल परचेज की बात बोली, गवर्नमेंट ने एक्स कमोडिटी के सेल परचेज पे बाद में बैंड लगाया, पहले हमने contract कर लिया, बाद में बैंड लगाया, तो इसको हम कहेंगे लीगल इम्पॉसिबिलिटी, लीगली इम्पॉसिबल है, लीगली इम्पॉसिबल है, लेकिन वो इलीगल नहीं है। इलीगल क्या होता है? आप कानून के विरुद्ध कोई काम करते हो। जब मैंने आपको बोला मैं आपको एक्स कमोडिटी बेचूँगा, आपने कहा आप खरीदेंगे, प्राइस डिसाइड की, उस समय क्या कानून था कि एक्स कमोडिटी को नहीं बेचना है?
क्या ऐसा कोई कानून था कि एक्स कमोडिटी का सेल परचेज गवर्नमेंट ने मना कर दिया? नहीं, उस समय कोई कानून ऐसा नहीं था। तो जो हमने एग्रीमेंट किया वो कानून के विरुद्ध नहीं था, वो valid contract था। गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि एक्स नहीं बेच सकते, हमने कहा ठीक है जज साहब, सरकार मना करती है, बिल्कुल नमस्कार सरकार को, गवर्नमेंट ने मना किया, हम नहीं करेंगे सेल परचेज, खत्म बात। We will not go for sale and purchase, हम, हम करेंगे ही नहीं, खत्म, रहने दो इसको। तो हमने इलीगल क्या किया? क्या हमको जेल में डालोगे? इलीगल का मतलब क्या होता है? उसके लिए आप जेल में डाल सकते हो। Illegality is punishable offence. Minor से एग्रीमेंट करना पनिशेबल ऑफेंस नहीं है, इम्पॉसिबल एग्रीमेंट करना पनिशेबल ऑफेंस नहीं है, अनसर्टेनिटी करना पनिशेबल ऑफेंस नहीं है। ये तीनों वॉइड एग्रीमेंट्स है, वॉइड है, पनिशेबल नहीं है। इलीगल होगा तो पनिशेबल है, सजा और होगी। सुपारी कैसे दी, जेल में डालो। सुपारी दी कैसे, जेल में डालो। ब्राउन शुगर बेचने का एग्रीमेंट करते हो, जेल में डालो। प्रोस्टिट्यूशन करते हो, जेल में डालो। इमोरल है ना, इलीगल है, इनमें जेल में और डालेंगे, ध्यान रखना, तो वॉइड में नहीं डालेंगे। तो हमने जब contract किया, हमने जब contract किया एक्स कमोडिटी को बेचने और खरीदने का, उस समय तो कोई कानून था नहीं कि एक्स कमोडिटी बेच नहीं सकते, खरीद नहीं सकते। बाद में कानून आया कि एक्स कमोडिटी को खरीदा बेचा नहीं जा सकता। तो क्या हमने कोई पाप किया, हमने कोई गुनाह किया? जेल में क्यों डालोगे? जब हमने खरीदने बेचने की बात बोली उस समय तो इलीगल नहीं था, बाद में आपने बोला है तो हम ट्रांजैक्शन आगे नहीं कर पाएंगे, हम नहीं करेंगे। यानी इसको हम बोलेंगे कि अब वो लीगली इम्पॉसिबल हुआ है, इलीगल नहीं हुआ है, लीगली इम्पॉसिबल हुआ है टू परफॉर्म। अब उस चीज को होते हुए भी हमारे पास एक्स पड़ा है तो भी हम उसको बेच नहीं सकते, सरकार ने मना कर दिया। होते हुए भी हम बेच नहीं सकते क्योंकि वो लीगली इम्पॉसिबल ट्रांजैक्शन है, एंड because of impossibility हम उसको बोलेंगे वॉइड contract. बाद में वॉइड हुआ ना, शुरू में तो सही था, बाद में वॉइड हुआ तो उसको हम क्या बोलेंगे, वॉइड contract. क्या वो इलीगल है? ऑप्शन हमसे कभी पूछ ले कि उसको हम इलीगल contract बोलते हैं। No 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 no, that is not illegal. Illegal agreement नहीं, इलीगल contract नहीं, दोनों ही नहीं। इलीगल contract नाम की कोई टर्म होती नहीं, आप समझ लो, यहां पे दिमाग में बिठा लो। इलीगल contract जो वर्ड लिखा गया है, इलीगल contract जो वर्ड लिखा गया है, it is here just to represent illegal agreement. ये सिर्फ इलीगल एग्रीमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए किया गया है। इलीगल वो होता है जो इलीगल फ्रॉम इनिशियल लेवल होता है, बाद में इलीगल कैसे हो जाता है? सर सरकार ने बाद में मना किया, तो मना किया तो वो लीगली इम्पॉसिबल हुआ है, हमने गुनाह नहीं किया, हम तो पहले सही काम कर रहे थे, अब सरकार ने मना कर दिया ये काम नहीं करना, तो ना हमारे लिए इम्पॉसिबल है साहब, सरकार मना कर रही है, हम तो इम्पॉसिबल मान रहे हैं, हम भी नहीं करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, now it is impossible.
तो ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, ये बात पक्के से दिमाग में बैठ जानी चाहिए कि इलीगल एग्रीमेंट क्या होता है। एकदम बिठा लो दिमाग में या घुसा लो। इलीगल क्या होता है? जो शुरुआत से इलीगल होगा, वॉइड एब इनिशियो होगा। एक बात और बोल रहा हूं, illegal agreements are not void contract, are void agreements. क्योंकि जो इलीगल होगा वो प्रारंभ से, शुरू से इलीगल होगा, यानी वो वॉइड एग्रीमेंट होगा, void ab initio. Void contract तो वो होता है जो बाद में वॉइड हो जाता है। इलीगल बाद में वॉइड हुआ है क्या? नहीं, वो तो शुरू से ही वॉइड था, शुरू से पाप था, गुनाह था, गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, प्रोविजंस law के अगेंस्ट में आप जा रहे थे, तो आप इलीगल काम कर रहे थे, ब्राउन शुगर बेचने का, ड्रग्स बेचने का, अफीम वगैरह सेल करने का, मर्डर सुपारी वगैरह का, ये अगर आप काम करते हो शुरुआत से वॉइड है, शुरुआत से लीगल वैल्यू जीरो है। और जिसके शुरुआत से लीगल वैल्यू जीरो है, जिसकी शुरुआत से लीगल वैल्यू जीरो है, वो वॉइड एब इनिशियो है, यानी वॉइड एग्रीमेंट है, आप उसको वॉइड contract नहीं बोल सकते हो। यानी आप बिठा लो, दिमाग में बिठा लो, कंक्लूजन बोल रहा हूं, वॉइड एग्रीमेंट होता है जो इलीगल है, जो इलीगल है वो वॉइड एग्रीमेंट होता है, वॉइड एब इनिशियो होता है। और इलीगल के आगे contract वर्ड लगाना भी अपने आप में टेक्निकली गलत है। इलीगल के आगे वर्ड क्या लगाना चाहिए? Illegal agreement. इलीगल एग्रीमेंट हमेशा क्या होंगे? वॉइड एग्रीमेंट होंगे, वॉइड एब इनिशियो होंगे। अगर सब्सिक्वेंट इलीगलिटी होती तो सब्सिक्वेंट इलीगलिटी नहीं है, वो टेक्निकली लीगल इम्पॉसिबिलिटी है, और लीगल इम्पॉसिबिलिटी से वॉइड contract बनेगा, उसको हम इलीगल नहीं करेंगे, सिर्फ वॉइड बोलेंगे, वहां सजा नहीं होगी, जेल नहीं होगी। Nature and character, illegal agreements are void since the very beginning they are, uh, जिस दिन बने उस दिन से वॉइड है, since the very beginning. Illegal agreements, इसने बिल्कुल करेक्ट वर्ड यूज किया है, very beginning void ab initio है, describe to be as void ab initio, इसलिए उसको क्या बोलते हैं? Void ab initio. As already emphasized under the scope, the contract by nature which is valid when subsequently changes its character becomes void. ये void contract के लिए बात कर रहा है कि जो बाद में void हो गया, जो बाद में void हो गया वो void contract होगा, void agreement नहीं होगा। Uh, effect on collateral transaction. In case of illegal contract, even the collateral transactions, uh, namely transactions which are to be complied with before or after or concurrently along with the main contract, and main contract के साथ हैं या तो main contract से थोड़ा पहले हुए, थोड़ा बाद में होंगे, साथ में होंगे, पर main contract से जुड़े हुए हैं। Collateral मतलब connected है, या तो थोड़ा पहले हो गया या थोड़ा बाद में हो गया या बराबर हो गया, इवेंट टाइमिंग कुछ भी हो सकता है, पर जुड़े हुए हैं। Along with the main contract also becomes not enforceable, नहीं हो सकता। जबकि, uh, in case of voidable contracts the collateral transactions can be enforced despite the fact that main agreement becomes voidable to the extent of the collateral. ये voidable को क्यों लेके आ गया यहाँ पे, यहाँ पे voidable को क्यों लेके आया? डिफरेंस तो हमको void और illegal का देखना चाहिए था। ओ, voidable को void ही लो ना यार, क्या वॉइड का जो कोलेट्रल होगा वो भी वॉइड होगा, सॉरी वैलिड होगा। हाँ, इसने बोला कि वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसको आप अलग से परफॉर्म कर सकते हो, तो इसके साथ ही परफॉर्म करना, तो जब यही परफॉर्म नहीं होगा तो वो कैसे होगा। मैंने आपको बोला कि मैं आपको पेंट बेचूँगा, उसके बाद आप मेरी पेंटिंग बना दोगे, पेंट बेचूँगा, मेन एग्रीमेंट पेंटिंग बना दोगे, उसका, उसका कोलेट्रल। अब पेंट बेचना ही वॉइड हो गया, सरकार ने बैन लगा दिया पेंट बेचने पर सपोज, तो बिकॉज ऑफ लीगल इम्पॉसिबिलिटी अब पेंट मैं आपको बेच ही नहीं पाऊँगा, तो जब पेंट ही नहीं बेच पाऊँगा तो आप मेरी पेंटिंग कैसे बनाओगे। नहीं, अगर परफॉर्मेंस डिपेंडेंट है तब तो वॉइड के साथ वाला वॉइड हो ही जाएगा, लेकिन अगर परफॉर्मेंस इंडिपेंडेंट है, जैसे मैंने बोला आप मुझे माइनर से मिला दो, मुझे उसे पेंटिंग बनवानी है, अब सरकार मेरा उसका माइनर का एग्रीमेंट भले वॉइड हो, पर आपसे जो एग्रीमेंट हुआ कोलेट्रल वो तो वैलिड है, यानी कोलेट्रल एग्रीमेंट वॉइड का वैलिड होता है, लेकिन अगर डिपेंडेंट है यानी मेन कॉन्ट्रैक्ट होगा तभी वो कोलेट्रल हो पाएगा, तो मेन ही जब वॉइड है, जब मेन ही परफॉर्म नहीं होगा तो कोलेट्रल कैसे परफॉर्म होगा। पेनल्टी और punishment, all illegal agreements are punishable, अलग अलग लॉज में होते हैं, बेसिकली इंडियन पिनल कोड में उसके लिए लिखा हुआ है, और वॉइड एग्रीमेंट में पेनल्टी वगैरह कुछ भी नहीं होती है, डिफरेंस आप देख लेना। उसके बाद unenforceable contracts, where the contract is good in substance but because of some technical defect, absence of writing या कोई limitation, barred by limitation, barred by limitation मैं आगे लूँगा डिटेल में, ये वीडियो ये क्लास हमारी वैसे भी बहुत लंबी जा रही है, तो मैं बार्ड बाय लिमिटेशन को आगे जब डिटेल में समझाऊँगा तो पक्का मेरा प्रॉमिस है कि मैं आपको इसको बहुत प्रॉपरली बात करूँगा, लिमिटेशन एक्ट क्या है इंडिया में और उसको लेकर बात करेंगे। पर ये आगे लिमिटेशन को लेकर एक पूरा टॉपिक, एक टॉपिक में लिमिटेशन की बहुत नीड आएगी, मतलब टॉपिक तो अलग होगा, बार्ड बाय लिमिटेशन की उसमें नीड होगी काफ़ी अच्छी, तो वहाँ मैं बिल्कुल डिटेल में आपको समझाऊँगा, इसके लिए बात करूँगा। पर ठीक है, कुछ टेक्निकल मिस्टेक है तो लिमिटेशन है या राइटिंग है, तो पार्टीज एक दूसरे पे शू नहीं कर पा रही है, या तो एक पार्टी दूसरे पे नहीं कर पा रही, दोनों ही नहीं कर पा रही, जो भी केस है, लेकिन टेक्निकल मिस्टेक है, बाकी ऑल गुड है। डराया धमकाया नहीं गया, मारा कूटा नहीं गया है, झूठ नहीं बोला गया है, माइनर नहीं है, ऐसा कुछ नहीं, बट टेक्निकल मिस्टेक है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, अनएनफोर्सिएबल कॉन्ट्रैक्ट। थैंक यू, फिर वापस मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।